हेलो डियर स्टूडेंट्स, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Defence tutor में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Coast Guard Navik G D के regarding stage one section two के मैथ्स के चैप्टर लॉगरिथम्स के पार्ट वन को। इससे पहले हमने आपके कैलकुलस को ख़त्म कर दिया है। कैलकुलस में जितने भी आपके चैप्टर्स आते हैं, जैसे कि आपके integration, differentiation, area under curve हो गए, डिफरेंशियल इक्वेशन हो गए, आपके डिफरेंशिएशन हो गए, लिमिट हो गए, सभी को हमने कवर किया है। आपके कैलकुलस खत्म हो चुके हैं, ट्रिग्नोमेट्री आपके खत्म हो चुके हैं। ट्रिग्नोमेट्री में आपका पहले हमने आपको ट्रिग्नोमेट्री इक्वेशन और फंक्शंस को बताया है, then फिर ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को बताया है और then फिर आपका इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शंस को बताया है। ये तीनों चैप्टर्स के खत्म होने के बाद आपका लॉगरिथम स्टार्ट हुआ है। यह लॉगरिथम जैसे ही खत्म होगा आपका, उसके बाद हम आपके जो लॉगरिथम या फिर लॉग कहें इसको हम, तो लॉग के आपके तीन लेक्चर्स दिए जाएंगे और इन तीन लेक्चर्स के खत्म होने के जस्ट बाद ही आपको अलजेब्रा की ओर हम बढ़ जाएंगे। ठीक है, अलजेब्रा में हम सीक्वेंस एंड सीरीज को सबसे पहले आपको स्टार्ट करेंगे। तो चलिए इस वीडियोज़ की ओर बढ़ते हैं और आपको बता दें कि इन सभी वीडियोज़ के पीडीएफ के रिगार्डिंग, प्रीवियस बैचेस के पीडीएफ के रिगार्डिंग और इंपॉर्टेंट आपके क्वेश्चंस के पीडीएफ के रिगार्डिंग, साथ ही साथ आपके आप जो आपके प्रैक्टिस सेट्स होते हैं, आपके एग्जामिनेशन के रिगार्डिंग जो प्रैक्टिस सेट्स होते हैं उसके पीडीएफ के रिगार्डिंग हमने आपके लिए एटी नाइन रुपीज़ का बैचेज प्लान किया है। तो आप सभी लोग उस बैचेज को जरूर लीजिए ताकि क्या हो आपको उसका लाभ मिल सके। आपको कैसे लेना है, क्या करना है, तो आप सबसे पहले चैनल को ओपन कीजिए। चैनल के स्टार्टिंग में आपको वीडियोज़ दिख जाएगा, आप उस वीडियोज़ पर क्लिक करके आप इसके बारे में इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं अपने इस वीडियोज़ की ओर, बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर। पहला क्वेश्चन आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा जा रहा है कि यदि log twenty seven x equal to two by three तो x का वैल्यू क्या होगा। ठीक है, यानी log सत्ताईस बेस पे x का वैल्यू आपको दिया जा रहा है टू बाई थ्री, तो आपको x का वैल्यू पूछा जा रहा है। तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, तो इस प्रकार के क्वेश्चन बनाने का तरीका देखिए। सबसे पहले आप इसको सीखिए। देखिए ये जो log x है और नीचे क्या आपका सत्ताईस है, तो आप इसको ये टू बाई थ्री के बराबर दिया गया है, तो आप इसको लिख सकते हैं log x और ये जो आपका सत्ताईस है इसको आप लिख सकते हैं थ्री का क्यूब। क्या लिख सकते हैं, थ्री का क्यूब। क्या लिख सकते हैं, थ्री का क्यूब। ठीक है, आप ऐसा लिख सकते हैं। और ये क्या आपका टू बाई थ्री के बराबर है। नोट करके एक प्रॉपर्टीज लिखिएगा, ये लॉग का प्रॉपर्टीज होता है क्या, ये देखिए लॉग अगर m to the power n रहे तो इसको हम लिखते हैं n into log m। ठीक है, बेस क्या रहेगा यहाँ पे ई रहता है, बेस क्या रहता है यहाँ पे ई रहता है, पहला। दूसरा क्या लिखेगा, अगर आपका log e to the power n रहे और इंटू में m रहे तो हम इसको क्या लिखते हैं बताइए, तो इसको हम लिखते हैं लॉग m upon N. ठीक है, यानी ये जो हमारा e to the power यानी नीचे वाला जो बेस होता है इसका जो पावर होता है उससे उसको हम क्या करते हैं डिवाइड करते हैं और अंदर वाले का जो पावर होता है उससे क्या करते हैं मल्टीप्लाई करते हैं। तो ये हमारा लॉग का प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज होता है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो गया हमारा लॉग थ्री बेस पे एक्स हो गया और ये थ्री क्या होगा उससे हम डिवाइड कर देंगे तो नीचे क्या हो जाएगा हमारा थ्री हो जाएगा। ये किसके बराबर है टू अपॉन थ्री के, या थ्री से थ्री कट जाएगा तो लॉग थ्री बेस पे एक्स का वैल्यू क्या हो गया टू के बराबर। तो यहाँ से हमें एक्स का वैल्यू फाइंड करना है तो दोनों साइड एंटी लॉग ले लेंगे तो क्या हो जाएगा एक्स इक्वल टू थ्री का स्क्वायर यानी आपका नाइन हो जाएगा। तो इसका आंसर होता है option number D is the correct answer. ठीक है, nine is the right answer. तो इस तरीके से क्या करते हैं इन क्वेश्चंस को हम बनाते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है। आप एक और काम कर सकते थे, आप इसको डायरेक्टली यहाँ से भी आप क्या करते थे सीधे एक्स का एंटी लॉग लेते यानी सत्ताईस पावर क्या होता है टू बाई थ्री हो जाता और यहाँ से भी आप इसको सॉल्व कर देते एक लाइन में, इतना आपको लिखने का जरूरत नहीं पड़ता। तो आपको जैसे सहूलियत लगे, जैसा सही लगे आप वैसे बना सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट हमारा question number two, number two question में लिखा जा रहा है कि आपका if log x base पे नाइन बाई सिक्सटीन का वैल्यू कितना है, माइनस वन बाई टू है, ठीक है। तो आपसे पूछा जा रहा है then x का वैल्यू क्या होगा, एक्स का वैल्यू क्या होगा। तो हम क्या करेंगे सबसे पहले, तो इसको बनाने के लिए दोनों साइड एंटी लॉग ले लेंगे। तो nine upon sixteen equal to क्या हो जाएगा आपका x to the power one by two, यानी कहने का मतलब क्या हो गया आपका, इसको हम लिख सकते हैं वन अपॉन रूट एक्स, क्या लिख सकते हैं वन अपॉन रूट एक्स, ठीक है। क्या हो गया, वन अपॉन रूट एक्स हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको रेसिप्रोकल कर देंगे इसका, यानी रिवर्स कर देंगे। तो रूट एक्स इक्वल टू क्या हो गया सिक्सटीन अपॉन नाइन, दोनों साइड स्क्वायरिंग कर देंगे तो एक्स का वैल्यू क्या हो गया सिक्सटीन अपॉन नाइन का होल स्क्वायर। तो सोलह का स्क्वायर कितना होता है दो सौ छप्पन होता है, और नौ का स्क्वायर कितना होता है इक्यासी होता है। तो इसका आंसर क्या होगा दो सौ छप्पन बटे इक्यासी, option number D is the correct answer. Simple question है ये, आपको हम क्यों बता रहे हैं, तो देखिए आप ऐसा कभी नहीं सोचिए कि सर यही हमारा क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में दे देगा, बिल्कुल नहीं। ये ऐसे ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में नहीं दिए जाते हैं, आपके एग्जामिनेशन में अच्छे क्वेश्चन आते हैं। हम ये क्यों बता रहे हैं तो फिर तो ये हम आपको इसके लिए बता रहे हैं ताकि आपको आप लॉग को सीख सकें, क्योंकि लॉग के डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को नहीं मिलते हैं, बहुत जनरली मिलते हैं लॉग के डायरेक्टली क्वेश्चन देखने को। तो लॉग का यूज होता है, लॉग का अलग अलग आपके बहुत सारे चैप्टर्स जितने भी आपके मैथमेटिक्स में पढ़ने हैं उसमें बहुत जगह आपको यूज आता है। तो इस कारण से हम लॉग आपको पढ़ा रहे हैं ताकि उसका प्रॉपर्टीज भी रिवाइज हो जाएगा, आप उस पर क्वेश्चन भी बना लिए रहेंगे। तो क्या होगा, जब लॉग कहाँ जहीं मतलब किसी भी जगह अगर आपके यूज होता है आपके क्वेश्चंस में, तो आपको देखकर वहाँ पर डर नहीं होगा, आपको लगेगा कि हाँ लॉग हम सीख चुके हैं, लॉग के बारे में हम जानते हैं, तो आप उसको क्वेश्चंस को बना पाइएगा, ठीक है। तो ये फायदा होता है इसको पढ़ने का। ऐसा नहीं पूछेगा आपके एग्जामिनेशन में इसका वैल्यू पूछ देगा, बताइए, ठीक है। तो इस कारण से आप लॉग को पढ़ के जाइएगा तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, ताकि इससे रिलेटेड आपके एग्जामिनेशन में जब क्वेश्चंस बनेंगे तो क्वेश्चंस के अंदर लॉग का यूज किया जाता है, तो पढ़ के जाइएगा तो आप उसको बना पाइएगा। ये क्वेश्चन को पढ़िएगा, यहाँ भी क्या है लॉग का प्रॉपर्टीज लगेगा, ये क्या है जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है, क्या है आपका zero point zero point zero one, और ये क्या है आपका थाउजेंड है। इसका वैल्यू पूछा जा रहा था, हम इसको क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं हम लॉग, इसको लिख सकते हैं दस पे पावर तीन, क्या लिख सकते हैं दस पे पावर तीन, और इसको क्या लिख सकते हैं हम, देखिए जीरो पॉइंट जीरो वन को क्या लिख सकते हैं, नीचे चला जाएगा दो जीरो, तो इसको हम लिखेंगे दस पे पावर माइनस दो, क्या लिखेंगे दस पे पावर माइनस दो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा दस पे पावर माइनस दो, ठीक है। तो ये आपको हमने क्या बताया था, हमने बताया था आपको कि ये जो बेस होता है इसके अंदर वाला जो पावर होता है ये बाहर चलाता है, और इसके अंदर वाला जो पावर होता है उससे क्या होता है डिवाइड हो जाता है, ठीक है, ऐसा हो गया। तो अब हमारा पावर खत्म हो चुका है, तो अंदर भी दस और बेस में भी दस, ठीक है। अब देखिए, अब इसका वैल्यू हमको नहीं पता है तो हम कैसे फाइंड करेंगे, तो यहाँ पे प्रॉपर्टीज होता है, ये भी आपके लॉग का ही क्या प्रॉपर्टीज होता है, तो लॉग का प्रॉपर्टीज होता है कि लॉग यदि आपका ई बेस पे ई रहता है तो वैल्यू क्या होता है वन होता है। दूसरा आप लिख सकते हैं लॉग यदि ए बेस पे ए रहेगा तो वैल्यू क्या होगा वन होगा, यानी कहने का मतलब कुछ भी रहे, जैसे एग्जांपल के तौर पे आप लिख सकते हैं लॉग अगर पाँच बेस पे अगर पाँच रहे तो वैल्यू हमेशा वन आएगा। उसी प्रकार लॉग दस बेस पे दस रहेगा वैल्यू क्या आएगा वन आएगा। तो कुछ भी रहेगा आपका वैल्यू हमेशा वन ही आएगा इस प्रकार में, ठीक है। तो इसका वैल्यू क्या जाता है, इसका वैल्यू वन होता है, तो इसका आंसर होता है minus three by two, option number C is the correct answer, ठीक है। नेक्स्ट आपका है number fourth question. Number fourth question में क्या लिखा जा रहा है कि लॉग टू क्या है, लॉग टू बेस है उसके अंदर लॉग टू है, फिर क्या है लॉग फाइव बेस पे सिक्स ट्वेंटी फाइव है।
तो फिर से वही काम करना है, ज़्यादा इसमें कुछ करना नहीं है, सिंपल क्वेश्चन है। लॉग फाइव है, ठीक है, और ये छः सौ पैंसठ हो गया है आपका छः सौ पैंसठ। तो छः सौ पैंसठ को हम कैसे लिख सकते हैं, तो छः सौ पैंसठ को हम लिख सकते हैं five to the power four, क्या लिख सकते हैं, five to the power four, ठीक है, ऐसा लिख सकते हैं। तो हमने क्या किया, इसको ऐसा लिखा। फिर क्या करेंगे, इसको हम लॉग बेस पे टू रहने देंगे, यहाँ लॉग टू रहेगा और ये जो फोर है हमारा वो बाहर आ जाएगा और यहाँ क्या हो जाएगा, लॉग फाइव बेस पे फाइव, ठीक है, ऐसा हो जाएगा। तो आपको पता है इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है। लॉग फाइव बेस पे फाइव का वैल्यू वन होता है, या फिर यहाँ बेस और यहाँ यानी बेस और अंदर का वैल्यू भी सेम रहता है तो हमेशा वन आएगा, चाहे आप फाइव रहे या फिर कुछ भी रहे। हमने आपको यहाँ पे बताया है ना, आपको जनरली ए करके बताया, ए आपका कुछ भी हो सकता है, ठीक है। चलिए ये हो गया हमारा। अब हमारा क्या हो गया, अब हमारा लॉग टू हो गया यहाँ पे, फिर लॉग टू और क्या हो गया, फोर हो गया। तो इसको हम कैसे सॉल्व करेंगे, लॉग टू रहने देंगे, लॉग टू और फोर को क्या लिख सकते हैं, टू का स्क्वायर, ठीक है, टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। फिर इक्वल टू का साइन देंगे, लॉग टू, ये आपका टू पीछे आ गया, फिर लॉग टू बेस पे टू हो गया, इसका वैल्यू कितना होता है, वन होता है। तो आपका हो गया लॉग टू बेस पे टू, इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है। तो इसका आंसर क्या होता है, वन होगा। Option number fourth is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका number fifth, number fifth question में लिखा जा रहा है कि लॉग हंड्रेड और उस पर क्या है, जीरो पॉइंट एक दो तीन चार, चार जीरो के बाद क्या है, वन दिया जा रहा है, इसे सॉल्व करना है। तो सिंपल क्वेश्चन है, इसको हम लिख सकते हैं लॉग दस का स्क्वायर और ऊपर लिख सकते हैं लॉग दस पे पावर एक दो तीन चार पाँच, यानी माइनस फाइव, माइनस फाइव, ठीक है। तो आपका ये माइनस फाइव बाहर आ जाएगा और इसका पावर क्या हो जाएगा, उससे डिवाइड हो जाएगा, यहाँ पर हो जाएगा लॉग दस बेस पे दस, इसका वैल्यू क्या होता है आपका वन होता है, तो इसका आंसर होगा minus five by two, option number C is the right answer, ठीक है। नेक्स्ट पढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर क्या हमारा सिक्स है। नंबर सिक्स में लिखा जा रहा है कि लॉग ट्वेंटी सेवन बेस पे नाइन is equal to, इसका वैल्यू किसके बराबर होगा। तो सिंपल क्वेश्चन है, लॉग ट्वेंटी सेवन को हम क्या, ट्वेंटी सेवन बेस को हम क्या लिख सकते हैं, तो उसको लिख सकते हैं थ्री का क्यूब और नाइन को लिख सकते हैं थ्री का स्क्वायर, ठीक है। तो टू बाहर आ गया, नीचे का थ्री बाहर आ गया और अंदर हो गया लॉग थ्री बेस पे थ्री, इसका वैल्यू क्या होता है, वन होता है, तो इसका आंसर क्या होगा, two by three, option number B is the right answer, ठीक है। सिंपल क्वेश्चन है ये सभी, ठीक है। तो इस सभी क्वेश्चन पे ज़्यादा समय नहीं देंगे और जितने भी प्रॉपर्टीज़ होते हैं वो आपको लगभग कवर होते रहेगा, ताकि क्या हो आपके सारे लॉग के प्रॉपर्टीज़, लॉग के आपके फॉर्मूला रिवाइज हो जाए, ठीक है। लॉग आपको पढ़ने हैं तो ऐसा नहीं सोचिएगा कि हमको नहीं पढ़ना है तो इसको स्किप कर देते हैं, ठीक है, ऐसा नहीं सोचिएगा, नहीं तो सारा गड़बड़ हो जाएगा, ठीक है। चलिए नोट करके अब यहाँ पे एक और प्रॉपर्टी लिखिएगा जो कि यहाँ पे यूज होने वाला है, ठीक है। वो क्या प्रॉपर्टी है, तो हमारा प्रॉपर्टी जो होता है वो कहता है यदि क्या है, यदि आपका लॉग ए बेस पे अगर बी दिया जाए, यदि ए बेस पे अगर आपको बी दिया जाए तो आप इसको log B upon log A भी लिख सकते हैं। और यहाँ पे लॉग का बेस क्या हो जाता है, ई हो जाता है, ठीक है। क्या होता है, ई होता है, जो कि लिखने का जरूरत नहीं है, ये प्री एज्यूम्ड होता है कि यहाँ पे ई ही होता है, ठीक है। तो आप इसको लॉग ए बेस पे बी को आप log B upon log A लिख सकते हैं। यदि आपको इसके एग्जाम्पल के बारे में बता दें तो यदि आपको लिखा रहा है लॉग टू बेस पे थ्री, तो आप इसको log three upon log two भी लिख सकते हैं, ठीक है, समझ रहे हैं। तो चलिए इसी प्रॉपर्टी से क्या करने वाले हैं, हम इस क्वेश्चन को बनाने वाले हैं, ठीक है। इसी प्रॉपर्टी से क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को हम बनाएंगे। तो बनाते हैं, क्या करते हैं, बनाते हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे बनाएंगे। यहाँ पे हमारा लॉग बी बेस पे ए इंटू में लॉग सी बेस पे बी इंटू में लॉग डी बेस पे सी इंटू में लॉग ए बेस पे डी ठीक है, इक्वल टू क्या हो गया log a upon log b, इसका वैल्यू यही हो गया ना। इसका मतलब क्या हो गया हमारे इस प्रॉपर्टी से log a upon log b हो गया इंटू में log b upon log c। कहने का मतलब ये जो बेस होता है उसमें क्या करते हैं, नीचे लॉग लगा देते हैं और ऊपर वाले का जैसा लॉग बी है उसको लॉग बी ही रहने देते हैं, ठीक है। तो ऐसा करते हैं। फिर क्या है इंटू में लॉग सी अपॉन क्या है आपका लॉग डी इंटू में लॉग डी अपॉन क्या है आपका लॉग ए है। देखिए कुछ कटेगा, लॉग ए से लॉग ए गया, लॉग डी से लॉग डी किया, लॉग सी से लॉग सी गया, लॉग बी से लॉग बी गया, वैल्यू गया वन, आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है number eight question. Number eight question लिखा रहा है कि if log ten base पे ninety eight plus root under x square minus twelve x plus thirty six is equal to two is equal to two is equal to क्या है आपका टू। तो वैल्यू ऑफ एक्स बताना है, क्या वैल्यू बताना है आपको, एक्स का वैल्यू बताना है। तो बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन है, बस एंटी लॉग ले लेंगे दोनों साइड, हमारा आंसर बन जाएगा, ठीक है। तो हम इसको ऐसे लिख सकते हैं प्लस छत्तीस और दोनों साइड एंटी लॉग लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये जो दस होता है ये क्या होता है इसके बेस में चला जाता है, यानी कहने का मतलब ये पावर चढ़ जाता है किसका, इसके बेस का। तो इसका बेस दस है तो दस का पावर क्या हो जाएगा दो हो जाएगा, यानी आपका हंड्रेड हो जाएगा। तो यहाँ पे हो गया x square minus twelve x plus छत्तीस का रूट अंडर इक्वल टू क्या हो गया, हंड्रेड में से नाइन्टी एट गया, हंड्रेड में से नाइन्टी एट कितना हो गया टू हो गया। दोनों साइड स्क्वायरिंग करेंगे तो x square minus twelve x plus thirty six equal to क्या हो गया आपका फोर हो गया, क्या हो गया आपका फोर हो गया। Then फिर क्या करेंगे इसको फर्दर सॉल्व कर लेते हैं। तो x square minus twelve x और ये आपका इधर आके कितना हो गया बत्तीस, क्या हो गया बत्तीस हो गया। एक सेकंड कोई गलती हो रहा है क्या, ठीक है सही है। तो इधर आके क्या हो जाएगा हमारा बत्तीस हो जाएगा इक्वल टू जीरो, क्या हो जाएगा बत्तीस इक्वल टू जीरो। यहाँ से हम फैक्टराइजेशन मेथड का अप्लाई करेंगे, फैक्टराइजेशन मेथड को अप्लाई करेंगे तो इसका फैक्टर आएगा एक एक्स माइनस एट और दूसरा आएगा एक x minus four equal to क्या करेंगे हम जीरो करेंगे। Then फिर क्या करेंगे यहाँ से हम एक्स का वैल्यू फाइंड कर लेंगे, एक होगा फोर और दूसरा होगा आपका एट, तो फोर एंड एट एक्स का value, option number C is the right answer. चार भी हो सकता है और क्या हो सकता है आपका आठ भी हो सकता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है number ninth question. Number ninth में लिखा जा रहा है कि if log ten base पे एक्स का वैल्यू माइनस टू है तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा। नहीं लॉग टेन बेस पे एक्स का वैल्यू क्या है माइनस टू है, दोनों साइड एंटी लॉग लेंगे तो क्या हो जाएगा आपका ten to the power minus two यानी वन अपॉन आपका हंड्रेड हो गया, ठीक है। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, एक्स का वैल्यू क्या हो गया one upon hundred. Simple question है, ये सभी आपको अब समझ में आ रहा होगा, ऐसे ऐसे क्वेश्चन पे डाउट आपको नहीं होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आपका है number tenth question. Number tenth question में लिखा जा रहा है कि लॉग सिक्सटीन बेस पे रूट टू है, लॉग सिक्सटीन बेस पे रूट टू है, इसका वैल्यू पूछा जा रहा है, तो कैसे फाइंड करेंगे, तो ये भी सेम उसी प्रॉपर्टीज पे है आपका। लॉग सिक्सटीन को क्या लिख सकते हैं हम, इसको लिख सकते हैं हम two to the power four, two to the power four, ठीक है। और रूट रूट टू को क्या लिख सकते हैं हम, रूट टू को लिख सकते हैं two to the power one by two, ठीक है। तो यहाँ से आपका वन बाई टू बाहर आ गया और इंटू में आपका ये जो फोर होता है ये इसको डिवाइड करते हैं, यानी ये वन बाई फोर हो गया, इंटू में आपका लॉग टू बेस पे टू हो गया। लॉग टू बेस पे टू का वैल्यू क्या होता है वन होता है, तो इसका आंसर होता है one upon eight, four two eight यानी वन अपॉन एट इसका आंसर होगा, option number A is the correct answer, ठीक है। तो इस तरीके से क्या करते हैं इन क्वेश्चंस को बनाते हैं। यहाँ पे बहुत ही सिंपल और सरल क्वेश्चंस आपके यहाँ पे थे, ठीक है। और इन सभी क्वेश्चंस में तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए, लेकिन यहाँ पे आपको बहुत सारे प्रॉपर्टीज़ को सिखाया गया है, तो उस प्रॉपर्टीज़ को सीखिएगा, क्योंकि ये प्रॉपर्टीज से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन में बनते हैं और इसका यूज होते हैं आपके क्वेश्चंस में, ठीक है। तो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन तो ऐसा छोटा मोटा क्वेश्चन तो आपको डायरेक्टली नहीं देगा, अगर मैं भी कहीं दे देता है तो बढ़िया बात है, तो, तो आप बना ही लीजिएगा, लेकिन अगर आपको इसका जल्दी देगा नहीं, लेकिन आपको बता दें कि इसका यूज बहुत होगा, इसको बहुत काम में आएगा आपको ये बहुत सारे चैप्टर्स में आपको हेल्प करेगा, ठीक है। तो चलिए रखते हैं इस वीडियो को यहीं पे, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। किसी प्रकार डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में लिखकर आप हमसे पूछ सकते हैं। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।